इस वीडियो इस ब्राद टी वे बनाना पीपल को मेंड़ी है वेलकम बैक गाइस तो वन मोर एपिसोड फाइनली वे बैक वित अनदर एपिसोड बहुत टाम से एपिसोड नहीं बना पा रहा था क्योंकि मेरे एग्जाम चालू थे सॉली फो दैट इस एपिसोड विल कवर एवरिटिंग जो फॉर्स एपिसोड था बैल आइकन को लेके उसमें बहुत जन ने पुछा कि पिक को एडिट कैसे करते हैं एपिसोड पुर्स एपिसोड जुआर्स और एडिट के सब्सक्राइब तो लाइक पिक्सार तुआ, पिक्से प्रो हुआ, मैंने पिक्से प्रो यूज़ किया है सिम्प्ली पहले यूटुब चैनल पर जाओ अपने स्क्रिंशोट ले लो इसका दें अफ्टा एप में आ जाओ गेट पिक्चर और अपने पिक्चर को यहाँ पे ले के आओ दें अफ्टा आप इस इफेक्ट में जाओ इंसर्ट पिक्चर में जाओ और अपने स्क्रिंशोट को ले लो उसको प्रॉप कर लो प्रॉप पर ली दें अफ्टा प्रेस ओके और उसको सरी जगह पे मर्ज कर लो से जगापकरने के बाद क्लिक को के बाकी के जो टुटोरियल है उसको step by step देखो first episode ने आपको समझ आएगा बहुत simple है और फिर भी ना समझ आए तो do let me know in comments will help you for sure so host आला पार्ट एडिट करने के लिए simply timeline पर आजाओ यहाँ यहाँ यह टाइम लाइन है simply अपने footage को यहाँ लेकर आओ then after text में जाओ और यह दो effect आप use कर सकते हो simply यहाँ पर लेकर आओ इसको drag and drop कर लो then after double click करो इस पर इसा खोलेगा then after double click यहाँ पर करो और जो भी नाम है वो लिक डालो simple है then after add image कर सकते हो यहाँ पर इमेज आड़ करना पड़ेगा आपको Google पर search मारके YouTube का जो आइकोन है YouTube का आइकोन हुआ ट्यूटर का आइकोन है जो भी हुआ वो आइकोन सर्च मारके लेना पड़ेगा यहाँ पर एड़ कर लो इसको छोटा कर लो then after place कर दो सही जाएगा और add text में यहाँ पर लिंक डाल सकते हैं बस then press ok अब इसको प्ले करके देखो को तो यहाँ आगा so जो गोचुन अंदर ओ फुडिपा यूज करते है जूम एफेक्ट अनौल so simply यहाँ पर आजाओ अपने फुटेज को ताइम लान पर लेयाओ वापिस then after video effects में आजाओ और यह सब आप यूज कर सकते हो flip twist skew then after shift हुआ rotate हुआ and then zoom हुआ then उपर यहाँ पर यहाँ पर देखो पैनेन जूम है वो भी यूज कर सकते हो आप इसको simply drag and drop कर लो यहाँ पर then after इसको वापिस right click और add line then after वापिस दूसरे file को भी यहाँ पर आप ला सकते हो simply आप लेकर आओ तो आपका footage ऐसा दिखेगा then after simply आप sound effect डाल दो इस पर आपका footage वैसा दिखने लगा जैसा आपको चाहिए आप rotate कर सकते हो shift कर सकते हो skew कर सकते हो zoom कर सकते हो simple है बहुत simple है अब बस experiment करते हो sound effect के साथ then after बहुत simple है so बस hope आपको समझ आ गया हो और भी कोई questions हो तो comment में बता हो we'll cover everything hope you guys enjoyed like subscribe और share तो कर दो रहे बाबा